आपने मुझे राजस्तान विदान सभाग के परक्रियात था नियोमों के नियम 295 के तैट बोलने का मोका दिया उप्रोक्त विशे में सादर निवेदे ने की मेरी विदान सभाग सेत्र आशिंद हुड़ा में पिछले 35 से 40 साल चे अकाल पढ़ रहा है वर्सा की कमी के कारण यहां के किसानों व्यापैरियों के इस्तिती बहुत ही खराब है मेरी विदान सभाग के आम मजदूर आम किसान पलायन कर चुके हैं गुजरात महराष्ट वा अजन्य परदेसों में जाकर मजदूरी करने को वीवस है यहां पर खारी बांध है जिस पर खारी नदी है तदा मानसी वा नेखाडी नदी सहीत तीन नदियां है जो पिछले कई वर्सों से सुकी पड़ी है मेरा मुख्य मंद्री जी से आग रहा है कि इस खेतरी के जन्ता की इस उचित वा वाजिब मांग को मानते हुए इन तीनों नदियों को ERCP में या अन्य किसी भी डेम से जो सरप्लस पानी होता है उसमें जोड़कर खेतरी के जन्ता को अकाल से निजात दिलाने की किरपा कराएं खारी नदि राज समन्द के दिवेर के पास से शुरू होती है जो देवगड के सोप्री डेम को बढ़ते हुए खारी डेम से होते हुए गुलाप्रा बिजेनिकर सहीत हजारों गाउं डानी मजरों खेडों को प्रभावित करती है अता है मुख्यमंद्री से श्यत्री की जनता की ओर से नमर निवेदन करता हूं कि आपने कुछी मामे जन हित के कई मैतुपूर्ण कारे किये हैं तदा कई योजनाओं को धरातल पे उतारा है आप एक समय दन सील एंव विकास पूरुष मुख्यमंत्री हैं अते आप से नमर निवेदन करता है कि आप इसी बज़ट में आपकी मही जवई योजना की डिपियार में या अन्य किसी भी योजना में आसिंध हुड़ा विदान सभा की नदियों को जोड़कर आम जनता को पराहत देकर आसिवाद परदान कराने का सर्म गरावें श्री सुरेश गुजर